हेलो दोस्तों, अगर आप लोग पेट क्लियर करके लेखपाल बनना चाहते हो तो गाइज आपने यूट्यूब की सबसे शानदार और जानदार वीडियो पे क्लिक कर दिया है। गाइज यह वीडियो इतना ज़्यादा बेस्ट होने वाला है, मैं आपको 100% गारंटी देता हूं। अगर आज आप लोग यह वीडियो पूरा देखकर चले गए तो गाइज 100% आपका सिलेक्शन होगा। अब आप लोगों को मैं एक बात बता दूं, आप लोग इतने सारे वीडियो देख चुके फिर भी आप लोग कंफ्यूज हो। तो गाइज़ यही कन्फ्यूज़न मैं आपका दूर करने आया हूँ। एक बार इस वीडियो को पूरा देखो, लेखपाल की आपके अंदर पूरी उम्मीद जग जाएगी कि आपका लेखपाल के लिए आपको एलिजिबल होंगे। गाइज़ आप लोग लेखपाल दे पाओगे अगर आपने यह वीडियो पूरा देख लिया। सबसे बड़ी खुशखबरी की बात है कि आपकी मेरिट है वो बहुत ही कम जाने वाली है। क्या कारण है, पूरा कारण बताते हुए चलूँगा, एनालिसिस करके ही मैं आपको बताऊंगा कि आपकी कट ऑफ क्या रहेगी, नॉर्मलाइजेशन कैसे होगा, कैसे आपके नंबर बढ़ाए जाएंगे, कब आपका रिजल्ट आएगा, कब आपकी आंसर की आएगी। गाइज यह वीडियो 100% रियल होने वाली है। वीडियो को लाइक करते हुए जरूर चलेंगे, बहुत बेहतरीन यह वीडियो आपके लिए होने वाला है। आगे बढ़ लेते हैं, पूरी जानकारी ले लेते हैं। गाइज अगर आप लोग किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, सभी सब्जेक्ट को ट्रिक से पढ़ना चाहते हो, मम्मी पापा का सपना पूरा करना चाहते हो, नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाएंगे, बेल को ऑल कर लेंगे ताकि सभी नोटिफिकेशन आपको हमारे चैनल Examताज पर आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। तो गाइज़ यह वीडियो वही होने वाली है जिसकी आपको तलाश थी। काफ़ी शानदार तरीके से मैं आपको यहाँ पर छोटा सा एनालिसिस करके कट ऑफ के बारे में बताऊंगा, कितना आपका सेफ स्कोर रहेगा ताकि आप लोग लेखपाल के एग्ज़ाम में बैठ सको। तो गाइज़ वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। तो गाइज़ छोटा सा एनालिसिस हम करेंगे। जो आपका पेपर था, आपका जो भी 24 अगस्त का एग्ज़ाम था, उसे लेकर ही हम एक छोटा सा एनालिसिस करने जा रहे हैं। क्या एनालिसिस रहेगा मैं आपको बता देता हूँ कि आपका कट ऑफ कम क्यों जाएगा, मैं आपको बता देता हूँ। देखो आप लोग ध्यान से देखना इस बात को, ये आपका पेपर है, रियल पेपर है। अब आप लोग खुद देखो जो आपके सवाल आए हुए थे, अगर कोई कह रहा है, कोई कह रहा है कि कट ऑफ 60 से ऊपर जाएगी, गाइज किसी की बात मत मानो, आपको गुमराह कर रहे हैं। 60 से ऊपर इस पेपर की कट ऑफ कभी नहीं जा सकती। अगर आप मेरी बात से एग्री करते हो तो कमेंट करके ज़रूर बताना। इस पेपर की कट ऑफ कभी भी 60 से ऊपर नहीं जा सकती। गाइज आप लोग क्या सोचते हो बच्चों को, देखो इतनी आसानी से ये सवाल आप लोग कर लेते क्या? ये एवरेज का सवाल आया हुआ है, इसमें 4 खिलाड़ियों की औसत संख्या है, अठारह दशमलव पाँच गुणा चार, चार आपके खिलाड़ी हैं, इनकी औसत आयु है अठारह दशमलव पाँच। जब आप इसकी गुणा करोगे तो ये आपका आएगा बहत्तर, सॉरी बहत्तर दो चौहत्तर इनकी आएगी। फिर आप क्या करोगे, औसत का बीस परसेंट लोगे, बीस परसेंट लेने के बाद में तब आप कोच की उम्र निकालोगे। कोई बोलता है कि इस सवाल को आप लोग दो सेकंड में कर लोगे, तीन सेकंड में कर लोगे। तो गाइज़ एक बात बताऊं आपको, अभी ये सवाल करके देखो, अगर आप लोगों को पाँच मिनट ना लग गई, ठीक है गाइज़, क्योंकि एवरेज बच्चे यहाँ पर जो भी एग्ज़ाम देने गए थे गाइज़, मैंने सभी से बात की है, सभी का स्कोर ज़्यादातर बच्चे मुझे बता रहे हैं तीस से पैंतीस एवरेज स्कोर है, पैंतीस से चालीस, चालीस से पैंतालीस, इससे ऊपर कोई बच्चा नहीं बढ़ रहा। तो गाइज़ एक बात बताओ मुझे आप लोग, कोई बच्चा बता रहा है चालीस से पचास, जब आप लोग एक बात बताओ मुझे, जब स्कोर इससे ऊपर जा ही नहीं रहा तो कट ऑफ इससे ऊपर कैसे चली जाएगी? अब आप एक बात खुद बताओ। तो ये सबसे बड़ा कन्फ्यूज़न बच्चों के दिमाग में है। आपने जितना भी वीडियो अभी तक देखा है गाइज, मैं आपको गारंटी देता हूं, अगर आज आपने यह वीडियो पूरा देख लिया, आपके अंदर हंड्रेड परसेंट उम्मीद जगा दूंगा कि आप लोग लेखपाल में बैठोगे। तो गाइज अब कट ऑफ की बात कर लेते हैं, आपकी कट ऑफ क्या रहेगी कैटेगरी वाइज। तो गाइज अगर आप लोग मेरी बात से एग्री करते हो तो कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बताना कि मैं आप लोगों के लिए जो ये बात बोली ये आप लोगों को समझ में आई या नहीं आई। एवरेज स्कोर बच्चों का यही आ रहा है। तो गाइज एक बात बताओ, जो आपको कह रहा है साठ से ऊपर पचपन से ऊपर कट ऑफ जाएगी, गाइज आपको दिन में ही पागल बना रहा है। मैं आपको गारंटी देता हूँ, जो मैं कट ऑफ बताऊँगा आज तक आपने ऐसा वीडियो नहीं देखा होगा, बहुत बेहतरीन तरीके से बताने वाला हूँ। अगर मेरी जानकारी पसंद आएगी तो नीचे लिख देना नाइस वीडियो, ठीक है, और तुरंत लाइक करके जाना वीडियो को, ठीक है गाइस। मैं आपके अंदर एक उम्मीद भरने वाला हूं और उम्मीद झूठी नहीं है गाइस, हंड्रेड परसेंट रियल आप लोगों के अंदर एक मैं कॉन्फिडेंस ला दूंगा ताकि आप लोग लेखपाल की तैयारी में बेहतरीन तरीके से लग जाओ और पढ़ाई करते रहो, ठीक है गाइस। यह वीडियो कोई मजाक नहीं है, मैं बिल्कुल रियल एनालिसिस आपको देने वाला हूं। आगे बढ़ लेते हैं, पूरी जानकारी ले लेते हैं। गाइस लेखपाल आपका हंड्रेड परसेंट होगा, किसी भी हालत में आपके मम्मी पापा के सपने पूरे होंगे और लेखपाल आपको मिलेगा, मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी देता हूं। ये चैनल हर चीज़ के लिए बेस्ट रहेगा, तैयारी भी करवाएगा ये चैनल और आपको सिलेक्शन भी दिलवाएगा, ठीक है। आगे बढ़ लेते हैं, पूरी जानकारी ले लेते हैं।
तो guys category wise cut off की बात कर लेते हैं। देखो गाइज, मैं आपको जो कट ऑफ बताऊंगा, अभी मेरे को बच्चे बोलेंगे कमेंट करके कि सर मेरा तो जनरल में यहाँ पर 40 नंबर बन रहा है, मेरा तो सर 45 नंबर बन रहा है, लेकिन आपने तो कट ऑफ बताई है 50 से 52। देखो गाइज, यही कन्फ्यूज़न मैं आपका दूर करने आया हूँ। क्या दिक्कत क्या आ रही है बच्चों को? बच्चों को ये नहीं पता अगर आपका पेपर का लेवल टफ आया था गाइस, पेपर का लेवल आसान नहीं था, टफ था, तो गाइज आपका क्या होगा, नॉर्मलाइजेशन भी होगा। अब ये नॉर्मलाइजेशन में होता क्या है, जिनका एग्ज़ाम टफ था उसके नंबर बढ़ाए जाएंगे। अब काफ़ी यूट्यूबर बच्चों को कंफ्यूज कर रहे हैं, कट ऑफ क्या बता रहे हैं, 60 65, 60 65 70। गाइस देखो, बिल्कुल भी बातों पे ध्यान मत दो, मैं आपको गारंटी देता हूँ, भगवान की कसम खा के कहता हूँ गाइस, आपका सिलेक्शन होगा, मैं आपके मम्मी पापा के सपने पूरे करवाऊंगा। अगर आप लोग मेरे को सपोर्ट करोगे 100% मैं आपके साथ में हूँ। गाइज आप लोगों से छोटी सी विनती करता हूँ, अगर मेरे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आ रही है तुरंत लाइक ठोकेंगे और चैनल को ज्वाइन कर लेंगे सब्सक्राइब करके, ठीक है। अब मैं आपको कट ऑफ बता देता हूँ कैटेगरी वाइज, फिर मैं नॉर्मलाइजेशन की भी बात करूँगा, रिजल्ट की बात करूँगा, आंसर की की भी बात करूँगा। अब मैं आपका यहाँ पर कैटेगरी वाइज एक कट ऑफ बता के आप लोगों को भेज देता हूँ। 50 से 52 अगर आप लोग जनरल में हो, अभी ये आपके कच्चे नंबर हैं, रो मार्क्स है, ठीक है, रो मार्क्स है, घबराना नहीं है, वीडियो को पूरा देखना है तभी आपको जानकारी पता चलेगी। ई डब्ल्यू एस 48 से 50, ठीक है गाइस, ओ बी सी 46 से 50, ठीक है गाइस, ओ बी सी सॉरी उल्टा हो गया, ई डब्ल्यू एस 46 से 50 और आपका ओ बी सी हो जाएगा कितना, एक सेकेंड, ओ बी सी आपका हो जाएगा 46 से 50, ठीक है, ई डब्ल्यू एस 46 से 50, ओ बी सी आपका 48 से 50, ठीक है गाइस। अब आप लोग ध्यान से देख लो, एस सी की बात करें 40 से 45 नंबर। गाइस पेपर का लेवल भी तो देखो यार, आप लोग बार बार मुझे बच्चे कमेंट करके बोलते हैं कि सर इधर उधर इतना कट ऑफ बता रहे हैं, बिल्कुल ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। अगर मेरे द्वारा आपका सेटिस्फैक्शन आपके अंदर बन रहा है तो गाइस टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये लोग आपको गुमराह इसलिए कर रहे हैं ताकि आप लोग तैयारी ना करो।
ठीक है। एसटी की बात करें 36 से 40, ओके, ये आपकी कैटेगरी वाइज कट ऑफ रही। फ्रीडम फाइटर की बात कर लेता हूँ, अगर आपके 25 से 30 नंबर है, एक्स सर्विसमैन या freedom fighter, okay. P H O H जो भी फिजिकली हैंडीकैप है, अगर आपके 20 से 25 नंबर भी बन रहे हैं तो 100% आप लोग सिलेक्शन के करीब हो, 100% आप लोग लेखपाल को दे पाओगे और लेखपाल का एग्ज़ाम दे पाओगे। UPSSSC PET LEKHPAL के लिए कट ऑफ है आपकी, ओके। सिर्फ आपके लिए बहुत बेहतरीन तरीके से बनाकर लेकर आया हूँ। अब आगे बात कर लेते हैं, आगे बढ़ लेते हैं। अभी तक अगर आप जानकारी पसंद आई तुरंत प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब, ठीक है। आगे बढ़ लेते हैं, नॉर्मलाइजेशन के बारे में जान लेते हैं। तो बाय तो गाइज बात कर लेते हैं आपके नंबर कैसे बढ़ेंगे। मान के चलो आपका पेपर हार्ड आया, एक बच्चा मीडियम आया, एक बच्चा इजी आया, सभी को बराबर किया जाता है। नॉर्मलाइजेशन का मतलब होता है सभी को नम, सभी को एक समान बनाना, सभी को नॉर्मल करना। एक पेपर है, एक बच्चा जिसका पेपर हार्ड था इसके यहाँ पर 40 ही नंबर बन पाए, एक बच्चा जिसका पेपर मीडियम था इसके 45 बन पाए, एक बच्चा जिसका इजी था इसके 50 बन पाए। तो गाइज़ इसमें होता क्या है, सभी को बराबर बांटे जाते हैं। जिसका पेपर टफ था इसमें गाइज़ यहाँ पर इसको 10 से 15 नंबर बढ़ाकर 55 तक ले जाया जाएगा, ठीक है, 55 तक ले जाया जाएगा। ऐसा भी हो सकता है कि 20 तक नंबर बढ़ा दिए जाएं, क्योंकि अगर पेपर ज़्यादा टफ था तो 60 तक इसके पहुंचा दिए जाएंगे। जिसका पेपर मीडियम था इसको 10 नंबर मिलेंगे, 55 तक इसके चले जाएंगे। जिसका पेपर इजी था इसको भी 2-4 नंबर, 5-6 नंबर देके, क्योंकि सभी को बराबर बांटे जाते हैं। नॉर्मलाइजेशन का रूल है सभी को इक्वल बनाना, ये आपको पता होना चाहिए। तो गाइस इसके भी 56-57 तक नंबर चले जाएंगे। अब आप लोग खुद देख लो, कमेंट करके मुझे बता दो आपके नंबर कितने बन रहे हैं, स्कोर कितना बन रहा है। क्या आप लोग लेखपाल की तैयारी करना चाहते हो? वीडियो पसंद आई नाइस वीडियो लिख देना, ठीक है। स्कोर बताना और अपनी कैटेगरी बताना, क्या कैटेगरी है। लेखपाल के लिए आप लोग सेलेक्ट होगे या नहीं होगे कमेंट बॉक्स में बता देना। अभी मैं रिजल्ट की बात करूंगा, आंसर की की भी बात करूंगा, ठीक है। पहली बार चैनल पर आए हो ज्वाइन कर लेना। लेखपाल की तैयारी करना चाहते हो बेल आइकन को ऑल कर लेना, नोटिफिकेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अब बात कर लेता हूँ रिजल्ट कब तक आएगा, आंसर की कब तक आएगी, ठीक है गाइज। आंसर की गाइज आपके सितंबर में कभी भी आ सकती है, कभी भी सितंबर में 15-20 दिन के बाद, यानी 20 सितंबर के आसपास आपकी आंसर की आ सकती है कभी भी। रिजल्ट की बात करें, रिजल्ट आपका आंसर की आने के बाद 10-15 दिन के बाद, यानी 10 अक्टूबर तक आपका, 10 या 15 अक्टूबर तक आपका रिजल्ट आने की पूरी पूरी संभावना है। ओके गाइज, इतने जल्दी ये प्रोसेस होगा, फिर आपका लेखपाल का एग्ज़ाम भी होना है।
ठीक है, सारी चीज़ें मैंने आपको यहाँ पर क्लियर कर दी है। आखिरी में कहूँगा भगवान करे आपके मम्मी पापा के ड्रीम पूरे हो जाए, आपको सिलेक्शन मिल जाए। गाइज़ अगर आपको मेरे से मेरी वीडियो देखकर आपको अच्छा लग रहा है, अंदर कॉन्फिडेंस बन रहा है, हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन की उम्मीद लग रही है, कमेंट करके बताना सर हम आपसे ही पढ़ेंगे, और वीडियो को सपोर्ट करते हुए चलना, शेयर करना, ठीक है। आपके मम्मी पापा के ड्रीम पूरे होंगे और आप लोग लेखपाल की तैयारी करना चाहते हो तो कमेंट करके बताना, ठीक है। लाइक शेयर सब्सक्राइब सभी कर लेना। और गाइज वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.